दोस्तों कि आप जानते हैं कि हमारे सरीर में कितिना लोहा उपस्तित हैं या फिर हम अपने सर केबालों से कितना केजी तक का वजन उठा सकते हैं क्यों कुछ सेव पानी में तैरता है और कुछ डूब जाता है तो इस तरह के नए ऐफैक्टset जाने के लिए बने रहे हैं इस विडियो में, fact number one, क्या आपको पता है हमारे सरीन में इतना लोहा उपलब्ध है, जिससे हम एक छोटा कांटी बना सकते हैं, fact number two, क्या लगता है आपको, कि हम अपने सर के बालों से कितना केजी तक का उजन उठा सकते हैं, तो इसका जवाब है तकरीबन 12 टंस, यानि अग नमाल की बात, fact number three, ये तो हम जानते हैं कि हम अपने आवाज से काज के कफ को तोड़ सकते हैं, तो क्या आप जानते हैं कि हम अपने साउंड एनरजी से एक कफ चाय को भी गरम कर सकते हैं, इसमें कुछ विज्ञानिकों का कहना है कि अगर हम लगतार आठ साल तक तो हम अपने आवाज से इतना हीट एनरजी जनरेट कर देंगे कि हम एक कफ चाय को भी आसानी से गरम कर सकते हैं, fact number four, कि आपको पता है कि अगर हमारे मुँ में सलाइवा नहीं होगा, यानि थूक नहीं होगा, तो हम किसी भी खाने का स्वाद पता नहीं कर पाएंगे, क्य पता है, तब जाके हमारे टेस्ट का पता चलता है, सलाइवा यानि थूक ये एक मीडियम का काम करता है, और साती साती ये हमारे खाने को पचाने एवं निगले में भी कामाता है, fact number five, कि आपको पता है कि हमारा सरीर सिर्फ आदे घंटे में इतना हीट जनरेट करता है, कि ज इससे हम एक गेलन पानी को भी उबाल सकते है, fact number six, अपने चीटियों को तो देखा ही होगा, इसका साइस काफी छोटा होता है, परन्तु ये अपने सरीर के वजन से पचास गुना अधिक वजन उठा सकती है, fact number seven, कि आपको पता है कि अगर जब चान्द हमारे सर के ठीक जाता है, इसके पिछे का कारण ये है कि चन्रवा का गुरुत्वा कर्शन बल सीधे वस्तु के उपर काम करने से पित्वी का गुरुत्वा कर्शन बल थोड़ा कम हो जाता है, यही कारण है कि वजन हमारा घट जाता है, fact number eight, क्या आपने कभी सोचा हुआ कि हमारे आँखों को मेगा पिक्सल में बताए, तो यह होता है 576 मेगा पिक्सल, fact number nine, आपने सुना होगा कि एक चमेलियन अपने सरीर का रग वातवर्ण के अनुसार बदल सकती है, इस जीव का और एक विसेस बात है, इसकी जीव, आप इसके जीव की लंबाई जानकर हैनायन हो जाएंगे, fact number 10, क्या आपको पता है कि अगर हम सेव को पानी में डालेंगे, तो कुछ सेव पानी में तैरती है और कुछ डूब जाती है, इस पर बेग्यानिकों का कहना है कि जो सेव ताजा रती है, वो पानी में तैरती है, इसका कारण है कि ताजे सेव में 25% हावा रती है, जिसके का सेव का चायन करने के लिए बोला जाए तो आप एक बार उसे पानी में जरूर डाल देजिएगा अगर वह तैने लगे तो समझ जाएए कि वह एकदम ताजा सेव है और अब आपके लिए एक बोनस फैक्ट क्या लगता है आपको हमारी सरीर के हड़ी कितनी मजबूत है अगर ह आपने कुछ नयां सीखा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और नोटिफिकेशन बेल को दबा कर आल पर जरूर कर ले इसी तरह मैं आपके लिए वीडियो जिलाता रहूगा धन्यवाद